Hello guys, welcome back to my channel. आज इस video में आपको मैं unboxing करके बताने वाला हूँ Samsung Galaxy M thirty. ये फ़ोन मैंने लिया है फ्लिपकार्ट से और आपको यहाँ पर पीछे देख सकते हैं कि infinity U display, triple camera, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको इसमें दिया गया है और सारी डिटेल्स। और आपको बता दूं ये six sixty four G B और सिक्स जी बी का फोर जी बी वाला वेरिएंट है। और बिना किसी देरी के मैं ये वीडियो फटफट मतलब कि जल्दी जल्दी बनाने वाला हूँ और आपको सीधा unboxing कर लेकर चलता हूँ, साथ ही साथ आपको इसकी स्पेसिफिकेशन भी बताता रहूँगा। तो इस ये मुझे मिला है कुछ फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में फ्लिपकार्ट से और मैं इसे जल्द से अनबॉक्स करता हूँ, आपको बताऊँगा कि क्या खास है इस फ़ोन में और आ, इसकी unboxing बताऊँगा कि कितनी आ, क्या डिज़ाइन दिया गया है इस फ़ोन में और कैसा इसका जो है वो बिल्ड क्वालिटी और सैमसंग आपको क्या प्रोवाइड करती है एम थर्टी के जो है रूप में। तो एम टेन और एम ट्वेंटी तो आपने देखा कि इतना भी कुछ आ, बड़ा नहीं किया सैमसंग ने एम टेन और एम थर्टी में। और देखते हैं यहाँ पर क्या आपको मिलता है। ऊपर देख सकते हैं आप इंडियन सिम कार्ड ओनली यहाँ लिखा हुआ है, मतलब कि इंडियन सिम कार्ड आपको लगेगा। सामने की तरफ मोबाइल की एक फ़ोटो दी गई है फ़ोन की और साइड और साइड और साइड की तरफ आपको ब्रांडिंग दी गई है एम थर्टी की। उसके बाद यहाँ खोलते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एक सादा सा प्लेन बॉक्स और जब हम इस बॉक्स को निकालेंगे तो आपको ज़रूर से मोबाइल जो है वो देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको इसमें जो है वो डॉक्यूमेंटेशन जैसे कि वारंटी कार्ड, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ मिल जाएगी। तो हमें इसकी अब ज़रूरत नहीं है। क्विक गाइड आजकल फ़ोन तो सबको यूज़ करने आता है, क्विक गाइड है, वारंटी कार्ड है और ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दी गई है। इसे हम रख लेते हैं साइड में। उसके बाद दोस्तों हम जाते हैं सीधा फ़ोन की तरफ। तो फ़ोन आप देख सकते हैं मैंने जो फ़ोन लिया है वो ग्रे कलर का लिया है और काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहा है हाथ में। तो इसे हम साइड में रख लेते हैं और आप देखते हैं कि इन बॉक्स में और क्या क्या आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है। तो और बात करें तो यहाँ पर आपको चार्जर मिल जाता है, जो होगा एडेप्टर मिल जाता है, जो आप डिटेल्स देख सकते हैं वहाँ पर कितने वोल्ट का एडेप्टर है, मॉडल कौन सा है, ये सारी डिटेल्स। और आपको बता दूं फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद आपको एक सिंपल सा type C U S B charger आपको इसमें मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा है। आपको माइक्रो यू एस बी नहीं दिया है, वो काफ़ी बेहतर मुझे इस फ़ोन में लगा, क्योंकि Realme three Pro में आपको micro S micro U S B port आपको दिया गया है। तो ये आपको टाइप सी पोर्ट आपको यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर टाइप सी पोर्ट आपको दिया गया है और ये भी फास्ट चार्जर। और नीचे की तरफ आपको एक सिम इजेक्टर पिन आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद दोस्तों फ़ोन की तरफ जाते हैं तो फ़ोन काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहा है हाथ में, और उसके ऊपर की प्लास्टिक सारी निकाल दे तो और गजब का लुक देगा ये आपको आपके हाथ में। तो मैं अभी आपकी प्लास्टिक निकाल के बता देता हूँ कि कैसा फ़ोन ये जो है वो दिखेगा। तो ये देख सकते हैं आप प्लास्टिक, तो आप पीछे फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है और देख सकते हैं कितना प्रीमियम लुक और ग्रे लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है इस सैमसंग के फ़ोन पे, और काफ़ी पतला फ़ोन आपको ये जो है सैमसंग प्रोवाइड किया है। उसके बाद आपको बता दूं कि आपको फिंगरप्रिंट की तो प्रॉब्लम, मतलब कि फिंगर जो फिंगरप्रिंट की जो पीछे निशान आ जाता था वो इतना नहीं है इस फोन में। आपको काफ़ी अच्छा प्लास्टिक बॉडी दी गई है और यहाँ देख सकते हैं आपको ट्रिपल रेयर कैमरा आपको इसमें मिल जाते हैं और नीचे एक एल ई डी फ्लैश आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद दोस्तों साइड में आपको पावर अनलॉक बटन दिया गया है, ऊपर दो पावर वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन का बटन, और ऊपर एक आपको नॉइस कैंसलेशन का एक माइक दिया गया है। उसके बाद आपको लेफ्ट साइड में आपको सिम इजेक्टर मिल जाता है। हम देख लेते हैं कौन सा कौन से टाइप का आपको सिम मिल जाता है इसमें, कि हाइब्रिड है या ट्रिपल सिम स्लॉट है। तो निकाल कर देख लेते हैं हम कि कौन से टाइप का है। तो दोस्तों ये ट्रिपल सिम स्लॉट आपको Samsung Galaxy M thirty में प्रोवाइड किया गया है, तो काफ़ी अच्छी बात है, ट्रिपल सिम स्लॉट आपको इसमें दिया गया है। उसके नीचे की बात करें तो आपको एक type C F M radio three point five M M jack आपको मिल जाता है और टाइप सी पोर्ट और एक स्पीकर आपको नीचे जो है वो प्रोवाइड किया गया है और पीछे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर आपको प्रोवाइड किया गया है। हम जल्द से जल्द इसे चालू कर कर देख लेते हैं कि कैसा। यहाँ पर आपको चालू होते ही दिखा देगा सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी और पावर्ड बाय एंड्रॉयड। तो इसे हम स्टार्ट कर लेते हैं किस तरीके से ये दिखता है। और दोस्तों आगे मैं वीडियो में सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी के सारे बेंचमार्क्स और सारे हीटिंग टेस्ट और सारे जो वीडियोस एक फ़ोन के ऊपर बनने चाहिए वो वीडियोस पर बनाऊंगा और आपको इसी चैनल पे वो जो है वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा इस चैनल को और बेल आइकन प्रेस करना होगा, जब भी तभी आपको जो है वो नोटिफिकेशन मिल जाएगी। उसके बाद हम मैंने थोड़ा फॉरवर्ड कर दिया इस वीडियो को क्योंकि वो थोड़ा सेटअप करना था। उसके बाद आप देख सकते हैं कि सेटअप जो है अपने आप स्टार्ट हो चुके हैं अपडेट्स। तो मैंने अपना वाईफाई जो है वो इसमें सेटअप कर लिया था और यहाँ देख सकते हैं कि आपको गजब का मतलब कि बहुत ही अच्छा आपको लुक जो है उसमें मिल जाएगा, डिस्प्ले मिल जाएगा आपको पंद्रह पॉइंट, आपको जो डिस्प्ले है वो एमोलेड, सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको मिल जाएगा। और सेटिंग्स में जाकर हम देख लेते हैं और क्या क्या मिलता है। तो सेटिंग्स में आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस पे अगर मैं जाऊँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी डिटेल्स इसकी। और अगर मैं कर्नल वर्जन और आपको यहाँ एंड्रॉयड वर्जन आपको बता दूँ कौन सा है, एंड्रॉयड वर्जन है आपको मिल जाएगा Oreo eight point zero Oreo आपको इसमें मिल जाएगा। और साथ ही साथ आपको जो कर्नल वर्जन, आप सारी डिटेल्स पढ़ सकते हैं, मुझे पढ़कर बताने की ज़रूरत नहीं है। आपको फोर पॉइंट फोर जो है वो मिल जाएगा। और आपको इसमें अब दोस्तों अब दोस्तों आपको लेकर चलता हूँ सॉफ्टवेयर अपडेट की तरफ। तो देख लेते कि इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट आया है कि नहीं। तो देख लेते सॉफ्टवेयर अपडेट। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते कि सॉफ्टवेयर अपडेट इसमें आया है कि नहीं। तो देख लीजिए, डिस्प्ले में बोलूँ कैमरे की प्रॉब्लम रह सकती है, मतलब कि जो जो फ़ोन से मैं वीडियो निकाल रहा हूँ उसकी प्रॉब्लम रह सकती है कि आपको डिस्प्ले थोड़ा वो उभर कर नहीं आया, लेकिन मेरे आंखों से मैं इसका डिस्प्ले देख रहा हूँ तो बहुत ही अच्छा लगा। और मेरे साइड में ही Redmi Note six Pro है, लेकिन उसका डिस्प्ले इतना खास नहीं है जितना इसका डिस्प्ले, क्योंकि इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको प्रोवाइड किया गया है। और बाकी मैं स्पेसिफिकेशन इतने नहीं बता रहा हूँ कि कौन सा स्पेसिफिकेशन और मतलब स्नैपड्रैगन कौन सा है या फिर उसका जो एक्सिनोस कौन सा है या उसका रैम रोम या स्क्रीन साइज, ये सब सारी मैं मेन मेन हाईलाइट बता रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो अपडेट है वो अवेलेबल है one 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 four four M B का, मतलब एक जी बी एक सौ फोर्टी फोर एम बी का इसमें अपडेट जो है वो अवेलेबल है। और मैं अपडेट कर दूंगा, अपडेट करने के बाद आपको इसका वीडियो भी बनाऊंगा कि, कि क्या अपडेट आपको नया क्या मिला इस अपडेट के बाद। तो मैं सारी स्पेसिफिकेशन नहीं बता रहा हूँ इसकी, क्योंकि आपको डिस्क्रिप्शन में मैं सारे कॉपी पेस्ट कर दूंगा स्पेसिफिकेशन, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके पढ़ लीजिए। ये वीडियो खास अनबॉक्सिंग का था। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, और देखते रहिए Techmaan channel. We will meet soon.